फोन फिक्स हैजराबाद एचिप लेवल मोबाइल रिपेट ट्रेनिंग सेंटर प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब और चैनल फॉर फ्यूचर अपडेट्स और नुव वीडियो थैंक यू वेरी मुट्ट एलो फ्यूचर वेल्कम ट्यूचर फॉन फिक्स हैदराबाद जयते के फैंस हर बार में आपके लिए कुछ ना कुछ एक टूल का या तो एक रिवीव करता हूं या तो पिर एक कोई ना कोई एक स्टेलूशन लेकर आता हूं ऐसे फैंस आज मेरे पास कुछ इंपॉर्टेंट मैं मैं complete वीडियो बनाऊंगा कि एक setup कैसा होना चाहिए एक mobile repair technician का एक mobile technician के setup पे क्या-क्या होने चाहिए किस तरह का उसका setup होना चाहिए कितनी minimum चीजे होने चाहिए उसके उपर भी मैं वीडियो बनाऊंगा आग जो वीडियो बना रहा हूं friends में यहां पे आप देख सकते हैं हमारे पास सबसे पहले यहां पे बताऊंगा मैं आपको यह PPD Applier है जैसा कि आप देख सकते हैं इस तरह का Applier होता है जिससे हम reballing वगारा में आपको यह काम में आता है यह सेपरेट से इस तरह के Applier Blades मिलते हैं और आपको इस तरह के Handle में इसके साथ उसको लगा करके PPD Applier करना पड़ता है इसके अलावा friends यहां पे आप देख सकते हैं मेरे पास एक Blade है जो के आपको इस तरह की Blade होती है आपको CPU Scratching करना है या कहीं पे Jumper और अगरा काटना है तो आप यह Blade का इस्तिमाल कर सकते हैं इसके अलावा friends यहां पे आप देख सकते हैं यह 11 नमर की Blade है जिसको आपने देखा होगा हमारे Class के अंदर बच्चे यूज़ करते हैं यह वाली Blade बहुत ज्यादा ही काम में आती है इसकी जो Blades आती है इस तरह का Packets आता है इसका अगर आप देखेंगे तो यहां पीछे Chinese में लिखे हुआ है 23 नमर और 11 नमर की Blade होती है तो यह वाली जो Blade है यह बहुत ज्यादा काम में आती है हमारे लिए इसके बहुत सारे Work है जो कि हम आपको हर Student को सिखाते हैं कि यह सारे Tools को कैसे यूज़ करना है इसके अलावा आप यहां पे देख सकते हैं Dual Laker वगरा Clean करने के लिए एक Brush आता है और हमारे पास जो Student को हम देते हैं यह Relive का एक Tweezer होता है यह बहुत अच्छी Quality का होते है ज्यादा Heat वगरा भी इस पे नहीं लगती है तो यह वाला Tweezer भी हम बच्चों को देते हैं तो फैंट एक छोटा सा एक वीडियो है हमारे Students के लिए इसके अलावे भी बहुत सारे Handles इस तरह के यूज़ होते हैं आपको यह देख सकते हैं आप सकते हैं इसमें आपको बहुत सारे अलग-अलग Blades होते हैं जो आप लगा करके यूज़ कर सकते हैं कि इसमें बहुत सारे अलग-अलग Differen'T Now के Blades होते हैं तो फैंट टो फैंज़रों एक चछोटा सा Video हमारे Students के लिए यह जो blades देख रहे हैं friends आप इसके अंदर इस तरह की blades आती है जो यहां पर मैंने बताई हैं बहुत तेज होती हैं शार्फ होती हैं बहुत धियान से इस पर काम करना होता है इसके लावा भी बहुत सारे tools लगते हैं friends उसका मैं वीडियो एक complete वीडियो बनाऊंगा कि एक mobile technician भाई के पास क्या-क्या tools होने चाहिए और यह आपको सारे market में मिल जाएंगे देली में मिल जाते हैं हैं हैदराबाद में मिल जाते हैं हमारे institute के पास भी टूल वाले हैं वो अपने counter को manage करना इसको पर मैं वीडियो बनाऊंगा और नीचे अपना प्यारा सा comment दे हमारे पाल तो next batch है 27 में से है अगर आप चाहे तो उसमें आ सकते हैं thank you very much